आओ साइंस से खेलना सीखें। ऑनलाइन क्लासेज में आप लोगों का स्वागत है। आज से टेंथ का NCERT केमिस्ट्री स्टार्ट हुआ है, जिसका पहला चैप्टर का पहला वीडियो है, इससे आगे भी वीडियो बनेगा। रासायनिक अभिक्रिया क्या है? दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक या एक से अधिक नए गुणधर्म वाले पदार्थों का निर्माण करते हैं। इस अभिक्रिया में कम से कम दो पदार्थ होना चाहिए, दो से अधिक भी पदार्थ हो सकता है। और जो दो पदार्थ मिलकर नया पदार्थ का निर्माण करेगा उसका गुणधर्म बिल्कुल अलग होना चाहिए पहले दोनों पदार्थों के गुणधर्म से। उदाहरण में देखिए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर जल का निर्माण करता है। जैसे हाइड्रोजन गैस है और ये बहुत ज्वलनशील होता है और ऑक्सीजन से मिलकर क्या बनाया, जल यानी लिक्विड। इसका गुणधर्म बिल्कुल अलग है। और किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को भौतिक विधियों से उलट नहीं किया जा सकता। इसका अर्थ यह है कि अगर दूध से दही बन गया तो क्या दही से फिर दूध बनाया जा सकता है? नहीं बनाया जा सकता है ना, वही यह बोलना है। इस रासायनिक अभिक्रिया में क्या-क्या चेंज हो सकता है वो देखेंगे। अवस्था में परिवर्तन, अवस्था में परिवर्तन कैसे हो सक-, हो सकता है? जैसे यहाँ पे देखिए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिल से मिलकर जल का निर्माण होता है। हाइड्रोजन क्या है? गैस, और ऑक्सीजन से मिलकर क्या बना? जल यानी लिक्विड। इसका अवस्था में परिवर्तन हो गया, रंग में परिवर्तन हो सकता है, गैस का उत्सर्जन हो सकता है, तापमान में परिवर्तन हो सकता है। अब देखिए दैनिक जीवन में होने वाली रासायनिक अभिक्रिया, जिसे पूरा क्लियर हो जाएगा। भोजन का पचना भी क्या है? रासायनिक अभिक्रिया। शोषण क्या है? रासायनिक अभिक्रिया। शोषण कैसे रासायनिक अभिक्रिया? हम लेते क्या है? ऑक्सीजन, और छोड़ते क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड। अलग हो गया, चेंज हो गया, तो क्या है? रासायनिक अभिक्रिया। दही का बनना, जैसे दूध से दही बन गया, दही से दूध नहीं बन सकता, तो क्या है? रासायनिक अभिक्रिया। लोहे पर जंग लगना, यह बहुत धीमी गति से होने वाला रासायनिक अभिक्रिया है, और लोहे पर जंग लगने से इसका वजन भी बढ़ जाता है। आगे देखिए, देखेंगे अभिकारक। ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं उसे अभिकारक कहा जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर जल का निर्माण करते हैं। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन इस रासायनिक अभिक्रिया में क्या लिया है? भाग लिया है, तो ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या हो गया? अभिकारक हो गया। उत्पाद, ऐसे पदार्थ जिनका निर्माण रासायनिक अभिक्रिया में होता है। यहाँ देखिए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर जल का निर्माण करते हैं। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन भाग लिया तो क्या हो गया? अभिकारक, और जल का निर्माण हुआ तो क्या हो गया? यह उत्पाद। यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल से, हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का संकेत ओ होता है, लेकिन O2 लिया जाता है क्योंकि ऑक्सीजन हमेशा पेयर रूप में पाया जाता है और ये तीर का चिन्ह हमेशा रासायनिक अभिक्रिया को दर्शाता है। रासायनिक अभिक्रिया जिधर तीर रहेगा उधर उत्पाद होगा और जिधर पूंछ रहेगा उधर अभिकारक रहेगा। हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन मिलकर H2O यानी जल का निर्माण किया। यह रासायनिक अभिक्रिया संतुलित नहीं है क्योंकि जितने रासायनिक अभिक्रिया में किसी तत्व का, पदार्थ का जितना एटम हाइड्रोजन में अभिकारक में होना चाहिए उतना ही एटम प्रतिफल में होना चाहिए यानी उत्पाद में होना चाहिए। हाइड्रोजन का यहाँ पे एक एटम है और यहाँ पे दो एटम है, ऑक्सीजन के यहाँ पे टू एटम है और यहाँ पे एक एटम है, तो यह रासायनिक अभिक्रिया संतुलित नहीं है। तो इस रासायनिक अभिक्रिया को कंकालिक रासायनिक समीकरण कहा जा सकता है। फिर देखेंगे अभिकारक, ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं उसे अभिकारक कहा जाता है। जहाँ जैसे यहाँ पे हाइड्रोजन ऑक्सीजन भाग लिया तो क्या हो गया? अभिकारक। और ऐसे पदार्थ जिनका निर्माण रासायनिक अभिक्रिया में होता है उसे क्या कहते हैं? उत्पाद। तो यहाँ पे जल का निर्माण हुआ तो यह क्या हो गया? उत्पाद हो गया। जो भाग लिया अभिकारक और जो जिसका निर्माण हुआ वह उत्पाद। और जिधर तीर रहता है उत्पाद दर्शाता है और जिधर पूंछ रहता है वो अभिकारक को दर्शाता है। और जिस रसा, जो रासायनिक अभिक्रिया संतुलित नहीं होता है उस रासायनिक अभिक्रिया क्या कहते हैं? कंकालिक रासायनिक समीकरण। संतुलित करना आगे सीखेंगे। आगे देखिए रासायनिक समीकरण। रासायनिक समीकरण को रासायनिक समीकरण रासायनिक अभिक्रिया को रासायनिक समीकरण द्वारा निरूपित किया जाता है। रासायनिक समीकरण के अभिकारकों और उत्पादों में पदार्थ के प्रतीकों यानी सूत्र का इस्तेमाल किया जाता है। प्रतीकों के साथ साथ उनकी भौतिक अवस्था को भी दर्शाया जाता है। यानी मैग्नीशियम लिखना है तो मैग्नीशियम को मैग्नीशियम नहीं लिखेंगे, उसका संकेत यानी सूत्र Mg लिखेंगे। ऑक्सीजन लिखना है तो ऑक्सीजन नहीं लिखेंगे, O लिखेंगे। उस रूप में दर्शाना क्या कहलाता है? रासायनिक समीकरण। और उनके साथ साथ भौतिक अवस्था को भी दर्शाया जाता है। जैसे भौतिक अवस्था दर्शाने के लिए सॉलिड के लिए एस लेंगे, लिक्विड यानी द्रव के लिए एल लेंगे, गैस के लिए जी लेंगे, एक्वास के लिए जलीय विलयन यानी AQ लेंगे। यहाँ पे देखिए उदाहरण, मैग्नीशियम रिबन का वायु में दहन कर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाना। यहाँ पे मैग्नीशियम के लिए Mg लेंगे, ऑक्सीजन के लिए O2 और ये दोनों मिलकर क्या बनाएगा? मैग्नीशियम ऑक्साइड। हम अभी अभी बोले हैं कि जो रासायनिक अभिक्रिया संतुलित नहीं रहता है उसे क्या कहते हैं? रासायनिक समीकरण यानी कंकाली कहलाता है। मैग्नीशियम के यहाँ पे एक एटम है, यहाँ पे भी एक एटम है, O2 यहाँ पे ऑक्सीजन का टू एटम है, लेकिन यहाँ पे एक ही एटम है। फिलहाल आगे देखेंगे संतुलित करना। इस रासायनिक समीकरण को भौतिक अवस्था में कैसे दर्शाया जाता है? जैसे मैग्नीशियम क्या होता है? ठोस होता है। मैग्नीशियम और ठोस के लिए एस का प्रयोग करेंगे, यहाँ पे बताया गया है। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन क्या होता है? गैस होता है। गैस के लिए क्या प्रयोग करेंगे? जी। और मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या होता है?
ठोस, ठोस के लिए एस। अब कुछ रासायनिक समीकरण को संतुलित करना देखते हैं। कुछ रासायनिक अभिक्रिया को समीकरण, कुछ रासायनिक समीकरण को संतुलित करना सीखेंगे। ऐसा बॉक्स बनाएँगे, एक में तत्व लिखेंगे और तत्व, और एक में अभिकारक और एक में उत्पाद। जैसे यहाँ पे तत्व क्या है? आयरन। आयरन के लिए क्या लिखेंगे? एफ ई। और क्या है? हाइड्रोजन। और क्या है? ऑक्सीजन। अभिकारक में कितने एटम है से लिखेंगे। अभिकारक में आयरन का कितने एटम है? एक। हाइड्रोजन का टू और ऑक्सीजन का एक। अब उत्पाद में देख लेते हैं। आयरन यानी एफ का कितने एटम है? तीन। हाइड्रोजन का टू, ऑक्सीजन का चार। रासायनिक समीकरण संतुलित तब होता है जितने यहाँ इस तरफ एटम हो गए उतना ही अभी उत्पाद में, यानी अगर आयरन का लेते हैं तो इसमें एक एटम है तो उत्पाद में भी एक एटम होना चाहिए, यानी जितने एटम अभिकारक में होना चाहिए उतना ही उत्पाद में, तभी संतुलित होगा। ये अभी संतुलित नहीं है क्योंकि लिए एफ का यहाँ पे एक ही एटम है और यहाँ पे तीन। यहाँ पे हम बराबर करेंगे। बराबर करने के लिए इसमें क्या कर सकते हैं, तीन से मल्टीपल, यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन अभिकारक में और तीन उत्पाद में, बराबर हो गया। तो यहाँ पे भी लगा देंगे तीन। अब हाइड्रोजन की आवश्यकता नहीं है क्योंकि लिए अभिकारक में भी दो एटम है और उत्पाद में भी दो एटम है। ऑक्सीजन के देखते हैं, ऑक्सीजन के अभिकारक में एक ही एटम है और उत्पाद में चार, तो इसको बराबर करने के लिए चार से मल्टीपल करेंगे तो क्या हो जाएगा, बराबर। चार अभिकारक में हो गया, चार उत्पाद में, तो चार यहाँ पे तो बैठ सकता नहीं, मल्टीपल करना पड़ेगा यहाँ पे। ये तो ऑक्सीजन संतुलित हो गया, लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन चार दूना आठ हो गया और यहाँ पे दो ही है, इसमें कितना हो गया, अभिकारक में आठ हो गया और यहाँ पे दो ही है, तो उत्पाद में भी चार से मल्टीपल करेंगे और यहाँ आठ बना देंगे। चार से मल्टीपल किए हैं तो यहाँ पे चार। यह रासायनिक अभिक्रिया अब संतुलित है। देखिए थ्री एफ ई, एफ ई का थ्री एटम है, यहाँ भी एफ ई के थ्री, थ्री एटम है, जितने अभिकारक में उतने उत्पाद में। हाइड्रोजन का यहाँ में आठ है, चार दूना आठ, और उत्पाद में भी चार दूना आठ। ऑक्सीजन का चार, ऑक्सीजन का चार और यहाँ पे भी चार। यह रासायनिक अभिक्रिया समीकरण संतुलित है।
यह रासायनिक समीकरण को भौतिक अवस्था में भी लिखना जरूरी है। तो भौतिक अवस्था में कैसे लिखेंगे? थ्री एफ ई और फेरस यानी लोहा क्या होता है? ठोस। ठोस के लिए किसी का प्रयोग करेंगे? S. Four H two O. जल क्या होता है? लिक्विड। लिक्विड के लिए I F E three O four क्या होता है? ठोस। ठोस के लिए एस का प्रयोग करेंगे। Four H two, H two क्या होता है? गैस। गैस के लिए जी का प्रयोग करेंगे। एक रासायनिक समीकरण और संतुलित करके देखेंगे। जैसे मैग्नीशियम, मैग्नीशियम के लिए एम जी, ऑक्सीजन के लिए ओ टू, क्या बनाएगा? Magnesium oxide. ये रासायनिक समीकरण संतुलित नहीं है क्योंकि एम जी का यहाँ पे एक एटम है, यहाँ पे भी एक एटम है, ऑक्सीजन के यहाँ पे टू एटम है, लेकिन यहाँ पे एक ही एटम है। इस रासायनिक अभिक्रिया को संतुलित करने के लिए अभिकारक में जितने एटम है उतने ही उत्पाद में करना होगा। यहाँ पे तो मैग्नीशियम का संतुलित है लेकिन ऑक्सीजन का नहीं। यहाँ पे टू एटम करने के लिए टू में मल्टीपल करेंगे, ऑक्सीजन तो टू यहाँ पे भी हो गया और उत्पाद में भी टू हो गया, लेकिन मैग्नीशियम यहाँ पे टू हो गया जबकि यहाँ पे वन ही है, इसको भी टू कर देंगे। अब देखिए मैग्नीशियम अभिकारक में दो गो है, उत्पाद में भी दो गो है, ऑक्सीजन उत्पाद में भी अभिकारक में भी दो गो है, उत्पाद में भी दो गो है। इस रासायनिक अभिक्रिया को भौतिक अवस्था में भी लिख देंगे। मैग्नीशियम क्या होता है? ठोस। ठोस के लिए इसका प्रयोग करेंगे। ऑक्सीजन क्या होता है? गैस। गैस के लिए जी का प्रयोग करेंगे। टू एम जी वो क्या होता है? ठोस। इस वीडियो में इतना ही और इससे आगे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।